कि नौश्कार मेरा नाम डाक्टर कोपाल देथ है कि मैं व्याबसाइक अधियन विद्यासाका में कारे रहा हूँ आए हम बात करते हैं Microsoft Excel के बारे में आज हम चर्चा करेंगे किस प्रकार से Excel की सीट से हम अपने डेटा को प्रिंट कर सकते हैं हमारे टॉपिक का नाम है Printing and Viewing अर्थात किस प्रकार हम Excel से डेटा को प्रिंट कर सकते हैं हाट कौपी में और किस प्रकार से हम उसको देख सकते हैं विई कर सकते हैं हम इसे बात करेंगे अलगला तरह के जो view types हैं उनके बारे में हम बात करेंगे किस प्रकार से एक window को हम height कर सकते हैं हम बात करेंगे किस प्रकार हम अपने Excel के seat को freeze, frame एक option है उसका इस्तेमाल seat पर कर सकते हैं हम इसी तरह की और छोड़ी छोड़ी window उपर बात करेंगे हम बात करेंगे किस प्रकार Excel में अपने seat का preview देख सकते हैं preview अर्थाद print करने से पहले जो आपको दिखाए देता है कि आपको seat print होने के बाद कागज पर किस प्रकार से print होकर आएगा तो इन्ही विंडो उपर आएए आगे बढ़ते हैं इसी क्रम में हम सबसे पहले बात करते हैं हमारा जो व्यू है एक्सल के seat में जो हम व्यू की बात करते हैं वो किस पकार हैं और कितने तरीके से हम उसको देख सकते हैं हम सबसे पहले बात कर रहे हैं normal view एक अर्थाद आप एक्सल अपने seat को किस पकार देख पाएंगे एक व्यू का नाम है normal view नॉर्मल व्यू में आपको क्या क्या चीज़ें दिखाए दे सकते हैं अमूमन आपको ग्रेड लाइन दिखाए देती हैं formula बार दिखाए देता है और आप चाहें तो इनको hide और unhide कर सकते हैं इनमें check box बनावा है चितर में आपको दिखा रहा है, headings भी आपको दिखाए दे रहा है, आप चाहें ये आपके seat पर दिखती रहें, तो ये check रहेंगे, अगर आप चाहें ये ना दिखें, ये uncheck रहेंगे, आप उनका check box हटा देंगे, इसी प्रकार दूसरे तरह का view है, जिसको full screen view भी कहते हैं, अ और पूरा जो seat है, पुरी screen के बराबर फैल जाती है, इसको full screen view कहते हैं, तीसरा जो है view, उसको हम कहते है, page layout view, एकसल में page layout view किस पकार दिखाई देता है, आपको चितर में सपस्ट रूप से दिखाई दे रहा है, अगला जो view है, इसको page brick preview कहते हैं, किस पकार से आप different axle की seat seat को अलग-अलग page की रूप में देख सकते हैं, एक ही screen पर आपको चितर में दिखाई दे रहा है, कि दो page 1 और page 2 लिखावा है, अगर आपकी seat पर ज्यादा data है, वो accordingly page size अलग-अलग pages में बिभाजित हो जाता है, बात करते हैं, Excel में आप अपने window कैसे set कर सकते हैं, single workbook as a window within Excel window किस पकार आप उस पर काम करेंगे, और एक से ज्यादा windows अगर आपने open करी हैं Excel में, तो उनको आप किस पकार manage करेंगे, इस बारे में बात करते हैं, या आपके window option पर आपको चितर में दिखाई दे रहा है, new window, आप एक नई window create कर सकते हैं, इनको arrange कर सकते हैं, और इनको freeze pain भी कर सकते हैं, किस पकार आप एक कर पाएंगे, चितर में दिखाई दे रहा है, और इसी तरह से आप अपने window को hide भी कर सकते हैं, और split भी कर सकते हैं, split का मतलब है कि आप एक window को दो हिस्सों में वाजित कर सकते हैं, अगर आप window को hide करना चाह रहे हैं, आप hide button पर क जाना होगा जहां से आपने हाइट किया था उसके अगले बिंदू पर अन हाइट ऑप्शन आपको लिखावा देख रहा है एलो के माध्यम से उसको दर्साया गया है आप उसके क्लिक कर सकता है और आप से पूछेगा कौन सी बिंदो अन हाइट करनी है अगर आप एक से ज्या करके हुए डेटा पर आपके पास एक से ज्यादा डेटा है एंगलरी सीड्यीस युद्विज अचाहते हैं उसकी हेडर ही ही tässä हम् desse विल्ड रहे वो मूब ना होए अगर आप अपने HOL को स्कॉम करें आपंग की हैं थीरिदिंग को देखती रह सेखें किस पकार है में कीया लिखा हुआ है तो इसके लिए आपको अपने करसर को इसी जगह पर स्टबल करना होगा किसी पर्टिकुलर सेल में मान कि चलते हैं कि आपके पास पांच कॉलम डेटा रखा हुआ है कॉलम ए बी वि इस डी और इस इन सेल in कॉलम्म में जो डेटा रखा है उनकी संख्या तक्रीबन 500 रिकॉर्ड तक है अथाथ आपने 500 रो में डीटा रखा इन 5 कॉलमों के तहट और पहला जो रो है वो हेडिंग है इसका मंदब A1 B1 C1 D1 जो आपके सेल के नाम हम आपको गिना रहे हैं इन में हेडिंग लिखी हुए है कि हर एक कॉलम में क् रखा गया है आप अपने करसर को अपने सेल को सेलेक्ट कीजिए बी एटू पर तो आप देखेंगे और उसके बाद फ्रीज पेंपर क्लिक कर दीजे आप देखेंगे जब भी आप अपने सीट को स्क्रॉल करेंगे तो होगा क्या कि आपको जो हेडिंग रो है जो टॉप र अगर आप माल्टिपल विंडो एक ही स्कीन पर चाह रहा है और किस पर डियुद तो आपको दिखाए दे रहा है स्विच कीजिए और किस तरह की आप 비데 मेंडों चाह रहे हैं वह आपकोclick कर सकते हैं तो आप से ज्यादा वी इस्तेमार कर सकते अब बात आती है हम किस पकार से multiple windows को arrange करें अगर एक से ज़्यादा window आपको screen पर दिखाई दे रही है या आप चाहते हैं दिखाई दे तो उसके arrange करने के कुछ तरीके हैं चित्र में दिखाई दे रहा है जिसको आप चार तरीके से arrange कर सकते हैं आप इन चारों में से किसी एक option का चुनाओ एक बार में कर सकते हैं और उसके बाद आप OK बटन पर क्लिक करेंगे तो उस तरह का arrangement windows की बीज में आपको दिखाई देगा यह option तभी काम कर पाएंगे जब आपके पास एक से ज़्यादा window दिखाई देंगी या open हुई होंगी Excel में यह एक आप नमोना देख रहे हैं किस तरीके से एक window जो है एक से ज़्यादा एक स्क्रीन पर एक से ज़्यादा window आपकी खुली भी है और horizontal mode में हम कह सकते हैं उन दिखाई दे रहे हैं multiple windows इसको हम कहेंगे side by side आपको दिखाई दे रहे हैं तो इसी पकार हम बात करते हैं कि किस पकार से हम multiple windows के बीच में synchronization बैठा सकते हैं देख सकते हैं उनको आपस में उनको reset कर सकते हैं और side by side compare कर सकते हैं और चाहें तो उस workplace को उसको save भी कर सकते हैं setup को save भी कर सकते हैं यह हम बात करें थे अपने एक से ज़दा windows अगर open हो screen पर उनको कैसे manage करें आए बात करते हैं किस प्रकार से हम Excel से print ले सकते हैं printing a sheet hard copy में अगर आप कुछ print करना चाहते हैं तो उसके आपको क्या क्या तरीकी अपनाने होंगे या आपको क्या settings करने होंगे Excel sheet पर आकि आप एक अच्छा print ले सकें कई बार होता यह हैं कि जब आप Excel से print ले रहे होते हैं और उसमें जो number of columns हैं या number of rows हैं वो कुछ ज़्यादा होती हैं तो आप देखेंगे कि कुछ column आपकी एक page पर print नहीं हो पाएं कुछ cut के दूसरे मागए हैं यह प्रहे एक परिशानी का कारण बनता है इस तरह की परिशानी हमें ना हो इस बारे में हम चर्चा करते हैं एक Excel को Excel में से किसी एक seat को print करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए print कहां से होगा या तो आप shortcut key का इस्तिमाल कीजिए control P अथवा आप office बटन पर क्लिक कीजिए उसमें print बटन आपको दिखाए दे रहा है उसमें आप क्लिक कर सकता है print के बाद से आपको option देखा देगा print अथवा print preview इत्यादी तो print preview का अर्थ है कि आपने print नहीं किया प्रिंट करने से पहले आप उसका view देखना चाहते हैं फ्री वी अर्थ है उसको पहले देखना चाहते हैं before print ताकि आपको पर्षाने ना हो पिरेंट के बाद आप प्रिंट वैसे आए जैसा आपने प्रिंट उसम के प्रिंट पूंच पाएंगे आप जो कुछ अपने seat में से print करना चारते वो आपको दिखाए देगा आप उसको देख सकते हैं अगर आपको ऐसा लगता है कि इसका कुछ हिस्सा कट रहा है या margin कम ज़्यादा करने चाहिए जो आपको lines दिखाए दे रही है उसको आप drag भी कर सकते हैं आगे बीचे खीज सकते हैं अन्यता आपकी सम्मुक दूसरा चित्र भी है उसमें page setup एक option लिखा हुआ है वहाँ से आप margin कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने page के तो इस पकार आप अपने margin की setting कर सकते हैं आप अपने print material की according अगर आपको ऐसा लगता है print कम है margin बढ़ा दिया जाना चाहिए margin वो जगह है जिस पर print नहीं होता है margin का अर्थ है यह जगह non printable है और आप margin कम करते हैं अर्थाद printable जगह बढ़ जाएगी तो यह सब हम स्वाइम ताई कर सकते हैं हमारे print material के अनुरूप किस प्रकार हम प्रिंट करना चाह रहे हैं और उसके बाद आप print बटन पर किलिक कर दीजे आपको चितर में दिखाई दे रहा है पहला option print है दूसरा quick print है तीसा print preview है जो दूसरे बटन पर किलिक करते हैं quick print पर यह तुरूंद print dialog box open करता है और आप से कुछ जानकारियां चाहता है जो निमनवत हैं चितर में दिखाई दे रहे हैं क्या आपने printer का चुनाव से ही किया है यह वह printer है जो by default आपके computer में as a default printer न install है नेम जहां पर लिखा हुआ है वहां से आप print का चुनाव अपने printer का चुनाव कर सकते हैं दूसरा आपको क्या print कराना है print hot उसकी range क्या है यह आपको दिखाई दे रहा है उसमापता ही कर सकते हैं कि मुझे selection जो है जो आप sheet में select करके आए हैं अगर आप चाहते हैं आप selected material print करा है बड़ी data series में से तो आप उसको select कर सकते हैं यहां पर आपके पास option है print what आपको क्या print करना है आप box पे click कर दीजिए selection या active seed या all अनिता जो भी है दूसरा option आपके पास है आपको इनकी number of copies कितनी बनानी है by default उसकी संख्या एक रहती है आप अगर एक से ज़्यादा चाहते हैं तो बना सकते हैं तो अगर आप preview देखना चाहते हैं फिर से यहां से फिर से click कर सकते हैं अनिता ok कर दीजिए और आपका page print की तरफ चले जाएगा printer accept कर लेगा अगर आपको कु पेज को प्रिंट करने के दो तरीके हैं horizontal जिसको पेज वरिंटेशन कहते हैं या वर्टिकल अर्थाथ पोटेट या लेंडिसकेप जिस पकार आप पोटेट करते हैं तो एक सामानी रूप से जिसमें page की height ज्यादा और width कम होती है उस style को पोटेट कहते हैं आप चितर में द ज्यादा चाहिए तो बजाए पोटेट के आप लेंडिसकेप पर जो है किलिक करें दूसरा option है scale इसके लेक बहुत महित्वपूर आप्शन है समझने के लिए by default adjustment का जो scale है 100% होता है अगर आपके रगता है कि कोई data ज्यादा है और आपके page में नहीं आ पा रहा है तो आपक जो original text है वह बहुत छोड़े सब्दों में लिखा हुआ है आप चाहते हैं उसको थोड़ा बढ़ा लें उसके दूतरी के दौरान बड़े size में print आए तो इसके थोड़ा बढ़ा सकते हैं दूसरा paper size क्या रहेगा इसका अगर आप चुनाव करना चाहते हैं चित्र में दिख height है वह 11.69 something होता है और जो विर्थ है जो चौड़ाई है वह 8.something inch में कुछ होता है तो आप यह भी देख पाएंगे कि जो A4 size आप select करता हैं तो उसका height अथार उचाही और चौड़ाई क्या है तो इस पकार आप यहां से print setup option का इस्तेमाल करके अपने printing को और efficient बना सकते हैं तो दोस्तों आज हम बात कर रहे थे किस पकार Excel में different windows अलगलग windows कर हम open करते हैं उनको manage किया जा सकता है हम बात कर रहे थे Excel में जो view facility है चाहे वो normal view हो चाहे वो full screen view हो चाहे वो page layout भी हो इसको किस पकार हम use कर सकते हैं और साथ ही हम बात कर रहे थे कि Excel में अगर हमें कुछ चीच print करने हो heart copy में तो उसके लिए क्या-क्या तरीक्या हो सकते हैं किस पकार हम print कर पाएंगे तो उमीद है कि आपको ये पसंद आया होगा आपके इस video lecture को देखने के बात काम करने की जो गुनता है जो कौसल है उसमें कुछ बिकास हुआ होगा क्या हुआ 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 है